Hello friends, welcome to adhigam YouTube channel. आज का जो वीडियो है ये नंबर सिस्टम का बारहवां पार्ट है। इस वीडियो में हम Divisibility Rule 7 का, 11 का और 13 का इसके बारे में जानेंगे। इसे विभाज्यता का नियम कहते हैं। Divisibility rules of 7, 11 and 13। Number system 12, 7, 11 और 13, 7, 11 और 13, इनके लिए जो रूल है ये तीनों के लिए सेम है। तो सबसे पहले मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूँ। जैसे 5 9 2 2 है, आप देख रहे होंगे कि यहाँ 4 डिजिट है, हमें यहाँ तीन तीन का पेयर बनाना है। तो इसके लिए आप क्या कर लीजिए, सबसे पहले अगर यहाँ देखिए राइट साइड से यहाँ 3 का पेयर तो बन गया, लेकिन यहाँ दो जीरो मतलब दो डिजिट कम है, तो इसके लिए आप 0 लगा लीजिए, इससे आपका पेयर बन गया। अब इन दोनों पेयर का जो आपको डिफरेंस लेना है, आप इसमें इसको माइनस कीजिए, इसमें इसको माइनस कीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आप देख रहे होंगे कि 922 में अगर मैं 5 सब्सट्रैक्ट करूं तो ये 917 आता है। अब 917 आप देख रहे होंगे कि 7 से डिविजिबल है। अगर 7 का पहाड़ा अगर 917 में पढ़ेंगे, जैसे ऐसे करिए, देखिए आप, 7 एकम 7, 9 में 7 अगर घटाएंगे तो बचेगा 2, फिर ये आया 1, 7 तिया 21, फिर यहाँ 7, 7 एकम 7। आप देख रहे होंगे कि 917 7 से डिविजिबल है। अब हम इसे चेक करते हैं 11 के लिए। 11 का पहाड़ा अगर हम 8 बार पढ़ेंगे तो 11 अठे अट्ठासी, 11 में 8 अगर घटाएंगे तो बचेगा 3, यहाँ 0 हो जाएगा, यहाँ बचेगा 7, 11 तिया 33, 7 में 3 घटाएंगे तो बचेगा 4। आप देख रहे होंगे कि ये 4 11 से डिवाइड नहीं हो सकता, इसलिए ये जो 917 है ये 11 से डिवाइड नहीं हो सकता। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो पूरा का पूरा नंबर है 5922, ये नंबर 11 से डिवाइड नहीं होगा। अब हम इसी नंबर को 13 से चेक करते हैं।
तेरह सत्ते इक्यानवे, आई मीन थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, इसलिए क्रॉस हो गया ये सेवन। आप देख रहे होंगे कि ये सात भी तेरह से भाग नहीं जाएगा, इसलिए नौ सौ सत्रह तेरह से भाग नहीं जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है हमारा पाँच हज़ार नौ सौ बाईस, ये भी तेरह से भाग नहीं जाएगा। आपको ये शुरू में लेंदी लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे ये आप, और जैसे जैसे आपकी स्पीड तेज़ होगी तो ये आप इसे चुटकियों में कर लेंगे। एक और एग्जांपल लेते हैं। अगर हम नौ जीरो थ्री सेवन को सेवन के लिए चेक करें, तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक पेयर बनाना पड़ेगा तीन तीन का, जिसका आप देख रहे हो कि थर्टी सेवन में हम नाइन अगर माइनस करें, इनके बीच का अगर डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ बच जाएगा अट्ठाईस। अब इस अट्ठाईस को अगर हम चेक करते हैं सेवन से डिवाइड करने के, तो ये फोर टाइम्स में चला जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है ये सेवन से डिविजिबल है। आप कुछ और एग्जाम्पल भी लेकर देख सकते हैं, जैसे seven six one three two six one divided by eleven. इसमें भी आप तीन तीन का पेयर बना के देखिए। ये छः सौ तेरह है और इसमें दो सौ इकसठ है, इन दोनों का डिफरेंस लेना है हम लोग को, अंतर। तो सबसे पहले तो माइनस कर लीजिए, तीन में एक घटाएंगे तो बचेगा दो, यहाँ एक है और यहाँ से एक उधार अगर उधार लिया तो ग्यारह बचे, ग्यारह होगा, ग्यारह में छः जाएगा तो पाँच, यहाँ बचा है पा-, पाँच, पाँच में दो बचेगा तो तीन। अब हमें तीन सौ बावन को ग्यारह से डिवाइड करके देखना है, तो ग्यारह तिया तैंतीस, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, तो पाँच में तीन घटाएंगे तो बचेगा दो, ये हो गया क्रॉस, यहाँ से दो उतरेगा तो ग्यारह दूना बाईस, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू। तो आपने यहाँ देखा होगा कि थ्री फिफ्टी टू इलेवन से डिवाइड है, इट मीन्स दैट जो छः सौ तेरह दो सौ इकसठ है यह ग्यारह से डिविजिबल है। अब हम कुछ नंबर थर्टीन के लिए भी ट्राई कर लेते हैं। Four two zero three twenty one, हम इसे थर्टीन के लिए ट्राई करते हैं। थर्टीन के लिए भी सेम रूल है, पहले आपको तीन तीन का पेयर बनाना है और इन दोनों का डिफरेंस लेना है।
तो अगर हम 420 में 321 सब्सट्रैक्ट करते हैं, 10 में एक गया 9, यहाँ एक बचा हुआ है और यहाँ से एक हासिल जाएगा तो 11 में 2 घटाएंगे तो 9 बचेगा, यहाँ 3 में 3 क्रॉस। यहाँ पर 420 में 321 माइनस किए तो 99 आया। आप देख रहे होंगे कि 99 13 से डिविजिबल नहीं है। अगर हम इसे 13 से डिवाइड करें तो ये डिवाइड नहीं होगा। इसका मतलब ये जो नंबर है ये 13 से डिविजिबल नहीं है। कुछ और एग्जाम्पल हम लेके देखते हैं, जैसे 754 डिवाइड बाई 13, अब इसे चेक करते हैं। इसके लिए भी वही रूल 3, यहाँ पर तो सिर्फ 3 ही नंबर है, तो इसलिए हम इसे डायरेक्टली 13 से डिवाइड करके देखते हैं। अब 13 का पहाड़ा अगर हम 5 बार पढ़ें तो तेरह पच्चीस पैंसठ होता है, 5 में 5 गया 0 और 7 में 6 घटाएंगे तो 1, यहाँ हो गया 4। अब 13 का पहाड़ा अगर हम 8 बार पढ़ के देखेंगे तो आठ तीन चौबीस का 4, आठ एकम आठ और दो दस, तो 13 का पहाड़ा अगर हम 8 बार पढ़ते हैं तो ये जो 104 है, थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, तो ये हो जाएगा कट। इसका मतलब ये हुआ कि 754 13 से डिविजिबल है। कुछ और बड़ा एग्जाम्पल लेकर देखते हैं, जैसे 9048 डिवाइडेड बाई 13, इसके भी तीन तीन का पेयर बनाते हैं और इन, इनका डिफरेंस लेते हैं। यहाँ पर कुछ नहीं है, इसका मतलब है 0। आप देखेंगे कि 48 में अगर हम 9 माइनस करें तो हमारे पास आ जाएगा 39। आपको पता है कि 39 को अगर हम 13 से डिवाइड करेंगे तो 3 टाइम्स में ये डिवाइड हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ जो ये जो ना, ना, 9048 है ये 13 से डिविजिबल है। अब हम कुछ कॉमन नंबर लेकर देखते हैं अगर उससे वो भाग जाता है कि नहीं। जैसे 9009 divided by 7, 11 and 13। आप देख रहे होंगे इसमें तीन तीन का अगर हम पेयर बनाएं तो 9 में 9 घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा 0, इनका जो डिफरेंस होगा। अब 0 को हम किसी भी नंबर से डिवाइड करें, आई मीन 7 से करें या 11 से करें या 13 से करें तो ये डिविजिबल है। इसका मतलब ये होगा कि ये जो 9009 है ये 7, 11 और 13 से डिविजिबल होगा।
कुछ और एग्जाम्पल जैसे कि मान लीजिए चौबीस हज़ार चौबीस। अब हमें इसे भी सेवन, इलेवन और थर्टीन के लिए चेक करना है। तो सबसे पहले हम इसे तीन तीन का पेयर बनाते हैं, चौबीस। आप देख रहे होंगे कि चौबीस में चौबीस अगर हम सब्सट्रैक्ट करें तो जीरो आता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है ये सेवन से भी डिविजिबल है, इलेवन से भी डिविजिबल है और थर्टीन से भी डिविजिबल है। मैं एक अलग से एक रूल बताता हूँ जो स्पेशली इलेवन के लिए है। यहाँ जो मैंने रूल बताया, जो तीन तीन का पेयर बनाते हैं, ये सेवन, इलेवन और थर्टीन ये तीनों के लिए वैलिड है। लेकिन यहाँ पर एक अलग से एक रूल बता रहा हूँ जो स्पेशली इलेवन के लिए एप्लीकेबल है। जैसे कोई भी नंबर हम नोट करते हैं, जैसे six one three two six one, इसमें आप देख रहे होंगे कि हमें इस यहाँ पर इवन प्लेस और ऑड प्लेस को ध्यान देना है। जैसे ये पहले नंबर पे है तो ये ऑड है और सेकंड नंबर वाला इवन, फिर ऑड, इवन, ऑड, इवन। छः में अगर हम तीन जोड़ते हैं, अगर हम ऑड वाले प्लेस को ऐड करते हैं, जैसे छः में तीन जोड़ते हैं तो हमारे पास होगा बचेगा नौ, और नौ और छः को जोड़ेंगे तो हमारे पास बचेगा पंद्रह। अब ये देखिए, अब इवन प्लेस वाले को एक और दो को जोड़ेंगे तो हमारे पास बचेगा तीन, होगा तीन, और तीन और एक को जोड़ेंगे तो बचेगा चार। अगर हम पंद्रह में चार घटाते हैं तो हमारे पास बचता है ग्यारह, और आपको पता है कि ग्यारह ग्यारह से डिविजिबल है, इसलिए ये जो नंबर है six one three two six one ये डिविजिबल है ग्यारह से। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, ऑड प्लेस के डिजिट को जोड़ना है और इवन प्लेस, इवन प्लेस के डिजिट को जोड़ना है और उन दोनों का जो अंतर है उसे इलेवन से डिवाइड करके देखना है। Odd place sum of odd place minus sum of even place divided by eleven. आप इसे सीक्वेंस को आगे पीछे भी कर सकते हैं, sum of even place minus sum of odd place, दोनों में जो आंसर है उस पर कोई चेंजेस नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक माइनस का फ़र्क होगा आएगा, तो उसे आपको इग्नोर करना है। जैसे यहाँ अगर मैं चार में पंद्रह सब्सट्रैक्ट करता तो यहाँ माइनस इलेवन आता, तो आप माइनस को इग्नोर कर देते।
कुछ और एग्जांपल भी ले लेते हैं हम इलेवन का, जैसे one zero eight one three divided by eleven. सबसे पहले odd place one eight three, one plus eight nine, nine plus three twelve, minus odd place, sorry even place, zero plus one equal to one. तो हम बारह में अगर एक घटाते हैं तो ग्यारह, आपको पता है कि ग्यारह को अगर हम ग्यारह से डिवाइड करें तो हमारे पास जो रिमाइंडर आएगा वो जीरो आएगा। इट मीन्स दैट ये जो नंबर है ये ग्यारह से डिविजिबल है। एक और नंबर ले लेते हैं, four nine five divided by eleven. यहाँ भी आप देखिए ये नंबर को एट के लिए नौ और पाँच को आप जोड़ेंगे, सॉरी चार और पाँच को जोड़ेंगे तो हमारे पास बचेगा नौ, और यहाँ पर वन प्लेस पर ऑलरेडी नौ है तो नौ में नौ अगर सब्सट्रैक्ट करेंगे तो जीरो आएगा, और जीरो को जब हम इलेवन से डिवाइड करेंगे तो ये डिविजिबल है। इसका मतलब ये हुआ कि फोर नाइन्टी फाइव इलेवन से डिविजिबल है। आज मैंने इस वीडियो में सेवन, इलेवन और थर्टीन का एक कॉमन रूल बताया है, कॉमन रूल बनाया है, बताया है, जिसमें आपको तीन का पेयर बना के सॉल्व करना है और एक अलग से ग्यारह का रूल बताया है जिसमें हमें, जिसमें हमें even place and odd place के डिजिट का डिफरेंस लेना है, डिफरेंस लेना है। ओके, मैं इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट जल्द ही लाऊंगा। आई होप कि मेरा वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.